नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. महाराष्ट्र में सियासी संकट लगातार जारी है और ये सियासी संकट और भी ज़्यादा गहराता हुआ नजर आ रहा है। जब से 17 फरवरी के दिन चुनाव आयोग ने अपना आखिरी आदेश यहाँ पर दिया है कि shivsena पार्टी का जो नाम है और चुनाव चिन्ह है वह अब एकनाथ शिंदे गुट के हवाले किया जा रहा है। बहुमत के आधार पर यहां पर यह फैसला लिया गया और साथ ही साथ नियमों को ध्यान में रखते हुए चुनाव आयोग के इस फैसले के बाद से उद्धव ठाकरे के गुट में काफी ज्यादा हलचल मची हुई है और ऐसे में देखा जाए तो उद्धव ठाकरे की मुश्किलें लगातार बढ़ती ही जा रही हैं। ऐसे में देखा जाए तो महाविकास अघाड़ी गठबंधन टूटने की कगार पर पहुंच चुका है। इस बीच यहाँ पर तमाम बयान भी जारी है। बात यहाँ पर अगर की जाए महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के बारे में, तो देवेंद्र फडणवीस ने हाल ही में एक बेहद बड़ा बयान दिया था और देवेंद्र फडणवीस ने यहाँ पर तमाम बड़े खुलासे भी कर दिए। फिलहाल देखा जाए तो यहाँ पर एकनाथ शिंदे shivsena के नए अध्यक्ष भी चुने जा चुके हैं। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की अहम बैठक जो हुई उसमें उन्हें नया अध्यक्ष चुना गया। ऐसे में देखा जाए तो अब यहाँ पर सवाल ये खड़े होते हैं कि एकनाथ शिंदे को सीएम पद चाहिए था, उन्हें सीएम पद मिल गया, ये कहना रहा उद्धव ठाकरे का। वहीं पार्टी की कमान भी अब उनके हाथों में जाती हुई नजर आ रही है, क्योंकि देखा जाए तो shivsena की तमाम प्रॉपर्टीज पर भी अब शिंदे गुट कहीं ना कहीं कब्जा करते हुए नजर आ सकता है। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई जारी है। 16 विधायकों की अयोग्यता के साथ साथ shivsena के पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह के साथ साथ यहां पर चुनाव आयोग के खिलाफ याचिका दायर की गई है उद्धव गुट की तरफ से। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर साल 2024 में विधानसभा चुनाव होंगे। इन विधानसभा चुनाव में आखिरकार सीएम पद की दावेदारी के लिए किसे आगे किया जाएगा इस गठबंधन की तरफ से, शिंदे गुट और बीजेपी के गठबंधन की तरफ से, ये बेहद बड़ा अहम सवाल बनता है। तो फिलहाल देखा जाए बहुमत को ध्यान में रखते हुए देखा जाए तो कहीं ना कहीं बीजेपी की तरफ से सीएम पद की दावेदारी के लिए देवेंद्र फडणवीस को आगे किया जा सकता है और बीजेपी भी यही चाहती है कहीं ना कहीं, क्योंकि तमाम वरिष्ठ नेताओं के बयान भी सामने आए। ऐसे में यहाँ पर दिलचस्प बात यह होगी, क्या एकनाथ शिंदे यहाँ पर सीएम पद देवेंद्र फडणवीस को सौंपना चाहेंगे? ये बेहद बड़ा अहम सवाल बनता है। दरअसल आपको बता दें कि हाल ही में देवेंद्र फडणवीस ने एक बड़ा खुलासा किया था, जो उन्होंने बयान जारी किया था। दावा ये किया गया था कि उद्धव ठाकरे ने सीएम पद की आ, का ऑफर उन्हें दिया था। देवेंद्र फडणवीस के बाद यहां पर सांसद संजय राउत ने कहा कि देवेंद्र फडणवीस लोगों के बीच सनसनी और भ्रम फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। देवेंद्र फडणवीस से एक इंटरव्यू में पूछा गया था क्या उद्धव ठाकरे ने उनसे संपर्क किया था। उनका कहना रहा कि हाँ, मुझसे संपर्क किया गया था, लेकिन मैंने जवाब दिया कि हम आगे बढ़ गए हैं। मुझसे कहा गया कि जो हो गया सो हो गया, अब आप मुख्यमंत्री बनिए। मैंने स्पष्ट कर दिया कि वह क्षण बीत चुका है, मैं विश्वासघात करने वालों में से नहीं हूं।
अब ये लोग हमारे साथ आए थे, हम उन्हें धोखा नहीं दे सकते। जब उन्होंने बगावत की है तो हमसे हाथ मिलाया है और हम उनके साथ विश्वासघात नहीं कर सकते हैं, ये हमारी राजनीति का हिस्सा नहीं हो सकता, इसलिए मैंने मना कर दिया। संजय राउत कहते हैं कि यहाँ पर भ्रम फैलाने की कोशिश की जा रही है, फडणवीस सनसनी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। राजनीति में लोग अपने अपने स्टैंड पर चर्चा करते हैं, जब दो नेता संवाद करते हैं तो कुछ मुद्दों पर चर्चा करते हैं और चर्चा चर्चा का मतलब यहाँ पर देखा जाए सनसनीखेज बनाने का क्या मतलब है। तो फिलहाल देखा जाए यहाँ पर अगर वाकई में देवेंद्र फडणवीस को उद्धव ठाकरे ने यहाँ पर सीएम पद के लिए प्रस्ताव दिया था तो यहाँ पर देखा जाए कहीं ना कहीं एकनाथ शिंदे बीजेपी साथ बीजेपी के साथ गठबंधन बनाए रखने के लिए बाला साहेब ठाकरे की रणनीतियों पर चलते हुए कहीं ना कहीं सीएम पद देवेंद्र फडणवीस को सौंपते हुए भी नजर आ सकते हैं, क्योंकि देखा जाए फडणवीस को यहाँ पर सीएम पद को लेकर कहीं ना कहीं आशंकाएं रही, लेकिन उन्हें उप मुख्यमंत्री बना दिया गया इस गठबंधन के बाद। साल 2022 में जून के महीने में शिंदे गुट ने बगावत की थी, उद्धव गुट के साथ 40 विधायक रहे और 40 विधायक बगावत कर बैठे। अब देखना दिलचस्प होगा कि वाकई में देवेंद्र फडणवीस को एकनाथ शिंदे सीएम पद सौंपेंगे। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही, लेकिन आपकी क्या कुछ यहाँ पर राय प्रतिक्रिया है ये आप बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में।